चलिए आज हम करते हैं अपना new chapter that is mean median mode of group data, cumulative frequency graph and ogive. हम आज इसका इंट्रो पढ़ेंगे जिसमें हम Mean Median एंड Mode के बारे में करेंगे। हम Mean Median Mode पहले भी पढ़ चुके हैं। Mean में Mean क्या था, Mode क्या था और Median क्या था। चलिए करना स्टार्ट करते हैं। Mean क्लास नाइन्थ में हमने Mean का एक फॉर्मूला पढ़ा था जो कि होता था sum of all observation divided by number of observations, number of observations. लेकिन ये उस केस में होता था लाइक like बहुत लिमिटेड डेटा होता था, लाइक 3 4 6 8 9 10, राइट। लेकिन अगर हमारा डेटा थोड़ा एक्सपैंड हो जाए, थोड़ा बड़ा हो जाए, लाइक like हमें ये बताना हो कि एक पर्टिकुलर एरिया में कितने नंबर ऑफ चिल्ड्रन है हर एक फैमिली में, तो हमारा डेटा बड़ा हो जाएगा, एरिया बड़ा हो गया, तो उस केस में हम Mean कैसे निकालें उसका फॉर्मूला मैं आज आपको बताने जा रही हूँ। उसके तीन मेथड्स होते हैं। पहला हमारा होता है डायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड ये तब यूज़ होते हैं, ये तीनों मेथड तब यूज़ होते हैं जब हमें क्लास इंटरवल्स में दिया हुआ हो डेटा, लाइक 0 टू 10 दे रखा है, 10 टू 20 दे रखा है। मान लीजिए एज बतानी है तो 0 टू 10 तक की एज के 5 चिल्ड्रन है पर्टिकुलर एरिया में और 10 टू 20 के 6 है, राइट। तो ये हमारी फ्रीक्वेंसी होती थी और ये हमारा क्लास इंटरवल होता था। तो हम इसमें x निकालते थे। x क्या होता है? Class mark. अब क्लास मार्क कैसे निकलता है? क्लास मार्क होता है, देखिए अपर लिमिट, ये हमें पता है, ये अपर लिमिट होती है और ये लोअर लिमिट होती है। इसको लोअर लिमिट कहते हैं और इसे अपर लिमिट कहते हैं। तो हम क्लास मार्क निकालते थे upper limit plus lower limit, lower limit divided by 2 कर देते थे। तो अब देखिए अगर मैं यहाँ पे करूँ 0 प्लस 10 10 हुआ, 10 का आधा 5 हो गया, तो इसको हम मिड वैल्यू भी कहते हैं। क्लास इंटरवल की मिड वैल्यू, इसका मतलब है क्लास मार्क होना, राइट। तो ये हमारे क्लास मार्क निकल जाते थे। तो हमारा डायरेक्ट फॉर्मूला, डायरेक्ट मेथड का Mean का फॉर्मूला होता था, Mean एक्स बार की फॉर्म में लिखा जाता है, एक्स बार भी लिख सकते हैं या Mean भी लिख सकते हैं। उसको हम कैसे निकालते थे? सिग्मा एफ एक्स। सिग्मा का मतलब होता है total, right. Sigma F X upon sigma F कहें और Sigma F I X I कहें अपॉन सिग्मा एफ आई, बात एक ही है। इसको हम एफ आई या एफ बी कह सकते हैं, इसको हम एक्स आई और एक्स बी कह सकते हैं। और यहाँ पे अगर हम आप एफ को एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा हमारा एफ एक्स। देखिए F X sigma F X means जो जो एफ एक्स आया उसका टोटल और सिग्मा एफ इसका टोटल, उसको डिवाइड कर देंगे तो हमारा काय का मेथड का फॉर्मूला आ जाएगा, Mean निकालने का डायरेक्ट मेथड का फॉर्मूला सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पे भी बताती हूँ, हमेशा ध्यान रखिएगा जो यहाँ पे अपर लिमिट है वो इसकी लोअर लिमिट होनी चाहिए। अब सेकंड पार्ट आता है हमारा assumed mean method. Second assumed mean method. अब एज्यूम्ड Mean मेथड क्या होता है? अब एज्यूम्ड Mean मेथड से हम Mean कैसे निकालेंगे? देखिए अभी हमने डायरेक्ट मेथड के through sigma F X upon F किया था, सिग्मा एफ। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, क्लास इंटरवल हमारा वही है 0 टू 10, 10 टू 20, फ्रीक्वेंसी हमारी वही है 5 एंड 6। हमने एक्स भी सेम निकाला, लाइक 5 आया इसका और इसका 15 आया, जिसे हमने क्लास मार्क कहा था। Upper limit plus lower limit divide by 2 करके हमारा ये 5 आया है, राइट। क्लास मार्क मैंने आपको अभी last part, last direct method में बताया है। अब एज्यूम्ड Mean के केस में हम किसी को भी एक को एज्यूम्ड Mean मान लेते हैं कि माना कि ये हमारा Mean है 15, तो हम डी निकालते हैं। डी क्या होता है, हम एक्स में से अपना एज्यूम्ड Mean माइनस करते हैं। इसका मतलब ये एक्स इस लाइन के लिए ये एक्स है, इसमें से हम अपना 15 एज्यूम्ड Mean हमने 15 माना था, तो एक्स में से हम, तो 5 में से हम 15 माइनस करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, माइनस टेन आ जाएगा। इसी तरीके से 15 में से माइनस फिफ्टीन करेंगे तो ये आ गया 0। ऐसी कोई और है, मान लीजिए यहाँ पे 25 आ गया, तो हम क्या करेंगे, 25 में से 15 माइनस करेंगे एंड सो ऑन, तो ये आ गया हमारा 10। जब हमारा ये d आ जाएगा तो हम f को, फ्रीक्वेंसी को d से मल्टीप्लाई करेंगे, तो लाइक 5 को हमने इस माइनस टेन से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख देंगे माइनस फिफ्टी, फिर हमारा ज़ीरो आ जाएगा, राइट। तो एज्यूम्ड Mean के थ्रू हमारा फॉर्मूला क्या बनेगा, A plus sigma F D या F I D I upon sigma F. अब हमें देखिए एज्यूम्ड Mean क्या माना था, 15, तो एज्यूम्ड Mean की जगह हम 15 लिख देंगे। सिग्मा एफ डी क्या होता है, इसका टोटल, सिग्मा वही समेशन कहेंगे सिग्मा कहें, एफ डी का टोटल, और सिग्मा एफ हमें पता है फ्रीक्वेंसी का टोटल, और उसको सॉल्व कर देंगे तो वो हमारा आ जाएगा एज्यूम्ड Mean मेथड से Mean को निकालना। अब नेक्स्ट आता है हमारा स्टेप डेविएशन मेथड। स्टेप डेविएशन, अब स्टेप डेविएशन मेथड में Mean हम कैसे निकालते हैं, देखिए क्यों class interval same 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, right. फिर हमारी फ्रीक्वेंसी भी सेम 5 6 8। अब हमारा x निकालने का, क्लास मार्क निकालने का तरीका भी सेम 5 15 जो हमने लास्ट टू मेथड्स में किया है 25। फिर हमने निकाला d, right. D क्या आया, ये तब निकालते हैं स्टेप डेविएशन मेथड जब या तो क्वेश्चन में स्पेसिफाइड हो या ये cumulative Frequency बहुत बड़ी हो, तो क्या होगा हमारा ये जो आएगा x वो हम बहुत बड़े बड़े आएंगे और इसमें हम मान लेंगे a assumed Mean है, तो हम कैसे निकालेंगे, हमने निकाला x में से एज्यूम्ड Mean माइनस करके हमने d निकाल लिया, तो ये आ गया 5 माइनस 15 करके माइनस 10 आ गया, 15 माइनस 15 करके 0 आ गया, और 25 में से 15 माइनस करके हमारा 10 आ गया। अब हम क्या निकालेंगे, जब ये वैल्यूज इन वैल्यूज में कुछ कॉमन होता है तो हम u निकाल लेते हैं। पहले हम d निकालते थे और सीधा एफ डी कर लेते थे, अब हम u निकालते हैं। U क्या होता है, d को हम कॉमन नंबर से डिवाइड कर देते हैं, लाइक यहाँ पे 10 कॉमन है तो हम 10 से डिवाइड कर देंगे तो वो आ गया हमारा u, right. तो अब 10 से डिवाइड कर दिया तो इसको और छोटा कर लिया, ये इसलिए करते हैं जिससे कि हमारी कैलकुलेशन छोटी हो जाए। अब जो u आया है उसको हम f से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा ये क्या आ जाएगा, f u आ जाएगा। तो ये कितना आएगा, माइनस फाइव, क्योंकि 5 into minus one is minus five, six into zero is six and eight, right. तो ये आ जाएगा ऐसे हमारा एफ यू। तो अब हमारा Mean का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, एज्यूम्ड Mean प्लस करेंगे किस में, लास्ट में क्या निकला है वो एफ यू, तो summation एफ यू में अपॉन समेशन एफ, लेकिन इसमें किसकी मल्टीप्लाई कर देंगे, जिस भी चीज़ से हमने कॉमनली डिवाइड किया इसको हम जो हमने कॉमन नंबर से डिवाइड किया है, यहाँ पे जो कॉमन नंबर था उसको हम एच भी बोलते हैं, तो यहाँ पे एच से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इस एच से जब मल्टीप्लाई कर देंगे, मेथड सेम है, आंसर भी सेम आएगा, आप कोई सा भी मेथड यूज़ कर लीजिए तीनों में। देखिए यहाँ पे एज्यूम्ड Mean मेथड में हम किसी भी कॉमन नंबर से मल्टीप्लाई क्यों नहीं किया, क्योंकि हमने यहाँ पे जो भी कॉमन आया उससे डिवाइड ही नहीं किया। यहाँ पे हमने उसको पहले डिवाइड कर दिया कॉमन नंबर से और फिर यहाँ पे फॉर्मूले में मल्टीप्लाई कर दिया, बात एक ही है। तो ये थे हमारे तीन methods, direct method, assumed mean method और स्टेप डेविएशन मेथड। अब हम करते हैं Median. अब करते हैं Median. जैसे Mode हम पहले भी पढ़ चुके हैं, लेकिन बहुत छोटे छोटे डेटाज का पढ़ चुके हैं, इसी तरीके से Median भी हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और वो भी बहुत छोटे छोटे डेटाज का। लेकिन जब हमारा डेटा बड़ा हो जाता है और कॉन्टिन्यूस सीरीज में आने लगता है, लाइक कि हमारा डेटा क्लास इंटरवल्स की फॉर्म में आने लगते हैं, तो उस केस में हम Median कैसे निकालें। हमने ऑलरेडी पढ़ा है ऑड के केस में हमारा होता था n plus one upon two observation देखते थे Median के केस में, और इवन के केस में हम देखते थे n upon two two observation plus n upon two plus one observation और डिवाइडेड बाय 2 कर देते थे इवन के केस में, राइट। सेम केस हमारा क्लास इंटरवल के केस में होता है। लाइक फॉर एग्जांपल अगर हम क्लास इंटरवल देखें, हमारी है 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50, right. और हमारा फ्रीक्वेंसी दे रखी है 5, 15, 25, राइट। तो इस केस में हम Median कैसे निकालेंगे, तो क्या करते हैं, सबसे पहले एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा जो मैं Mean के केस में भी बताना भूल गई थी, कि हमारी ये जो सीरीज़ होनी चाहिए ये कंटिन्यूअस होनी चाहिए। लाइक जो इसकी अपर लिमिट है वो नेक्स्ट की लोअर लिमिट होनी चाहिए, राइट, हर एक उसमें। तो अब देखिए Median के केस में हम क्या निकालते हैं, हमें क्लास इंटरवल और फ्रीक्वेंसी दी हुई होती है, हमें cumulative Frequency निकालनी होती है। अब cumulative Frequency ध्यान से समझिएगा, हम फ्रीक्वेंसी का पहला नंबर एज it is लिखते हैं, और फिर नेक्स्ट नंबर ऐड करते चले जाते हैं। लाइक फाइव में ये फिफ्टीन ऐड हुआ, फाइव प्लस फिफ्टीन ट्वेंटी हो गया, तो फाइव प्लस फिफ्टीन ट्वेंटी हो गया, तो ट्वेंटी लिख दिया। अब जो ट्वेंटी आया उसमें ट्वेंटी फाइव ऐड किया नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी, तो ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फाइव, तो ये आ गया हमारा फोर्टी फाइव। तो अब ये फॉर्मूला कैसे यूज होगा और इसके आगे क्या फॉर्मूला बनेगा, अब हम फ्रीक्वेंसी का टोटल कर लेते हैं। लाइक फ्रीक्वेंसी का टोटल आया हमारा, मान लीजिए fifteen plus five is twenty, forty five आ गया। अब फोर्टी फाइव क्या हो गया हमारा, एन हो गया। समेशन एफ कहें या एन कहें, बात एक ही है, राइट। तो अब मैं यहाँ लिख रही हूँ इसके बाद एन बाय टू। अब देखिए ये फोर्टी फाइव एन आ गया। अब ये क्या है, ऑड का केस है, तो ऑड के केस में क्या करते थे, forty five plus one upon two करेंगे, तो ये आ गया हमारा ट्वेंटी थ्री आ गया। अब देखिए क्यूमुलेटिव में ट्वेंटी थ्री कहाँ लाई करता है, ट्वेंटी से ज़्यादा है और फोर्टी फाइव से कम है, तो मतलब इन दोनों के बीच में लाई करेगा Median. तो अब हमारा फॉर्मूला क्या बनेगा Median का, वो बता रही हूँ। Median इक्वल्स टू, इस केस में Median कैसे निकालें जब वो इन दोनों के बीच में या इन दोनों के बीच में लाई कर रहा हो, तो हमारा फॉर्मूला होता है L lower limit plus common difference, that is H into N by two minus cumulative frequency upon frequency. अब ये कैसे निकलती हैं देखिए, अब हमारा ट्वेंटी थ्री आया तो ट्वेंटी छोटा है फोर्टी फाइव बड़ा है, तो फोर्टी फाइव लेंगे, फोर्टी फाइव की लोअर लिमिट फोर्टी हो गई, तो एल आ गया यहाँ पे फोर्टी। एच क्या आ गया, देखिए एच होता है कॉमन डिफरेंस। यहाँ पर भी Median में मैंने आपको बताया था स्टेप डेविएशन में जो हमारा कॉमन, सॉरी जो हमारा कॉमन था, इसी तरीके से अब यहाँ पे cumulative Frequency में तो देखेंगे नहीं, कॉमन कहाँ देखेंगे, क्लास इंटरवल में। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो वही कॉमन आएगा एच जो इनके क्लास इंटरवल में कॉमन होगा हमेशा। तो एच क्या हुआ, इन दोनों के बीच का कॉमन, तो that is ten. अब हमारा एन बाई टू अभी अभी हमने निकाला ट्वेंटी थ्री। अब cumulative Frequency कौन सी लेंगे, cumulative Frequency हमेशा वो लेंगे जो कि इससे छोटी हो। तो इससे छोटी कौन सी थी, ट्वेंटी, तो इसका मतलब जो इंटरवल आपने लिया है उससे पहले वाली लेंगे, तो वो आ गया हमारा ट्वेंटी। और फ्रीक्वेंसी कौन सी लेंगे हम, अपनी फ्रीक्वेंसी वही लेंगे जिस Median में हम लाई कर रहे हैं। लाइक इसमें लाई कर रहे हैं क्योंकि ये वैल्यू इससे बड़ी थी तो इसमें लाई कर रहे थे, तो इसकी फ्रीक्वेंसी क्या थी 25, तो हम फ्रीक्वेंसी वही लेंगे जिसमें लाई कर रहे थे। तो अब वैल्यूज पुट करके आप आंसर इजीली निकाल सकते हैं कि आपका Median कितना आएगा। वो आप क्वेश्चंस में देख सकते हैं मेरे, मैंने आपको बता दिया कि फॉर्मूला क्या होगा। सबसे पहले आप अपना cumulative Frequency निकालें, फ्रीक्वेंसी के टोटल से अपना एन बाई टू निकालें, देखें कि कहाँ लाई कर रहा है। जिस भी उसमें लाई कर रहा हो तो एल उसकी लोअर लिमिट, एच उसका कॉमन डिफरेंस, राइट, और cumulative Frequency मतलब एन बाई टू से छोटी होनी चाहिए तो उससे पहले वाली, और फ्रीक्वेंसी जिसमें वो लाई कर रहा हो उसकी फ्रीक्वेंसी। ये आ गया, इस तरीके से आ जाएगा हमारा Median. एक और चीज आती है Mode. Mode कैसे निकालें? अब हमें पता है Mode हम निकालते थे लास्ट क्लासेस में कि जितनी जिस जो भी वैल्यू हाईएस्ट रिपीटेड थी वो हम Mode मान लेते थे, राइट। अब होता इस यहाँ पे भी ऐसी है, लेकिन क्लास इंटरवल के केस में कुछ चेंजेस आ जाएंगे। लाइक मैं क्लास इंटरवल लिख रही हूँ, हमारा है क्लास इंटरवल 20 टू 40, 40 टू 60। सबसे ज़रूरी बात, हमारा क्लास इंटरवल कंटिन्यूस होना चाहिए, 60 टू 80 एंड 80 टू 100। तो ये आ गया हमारा क्लास इंटरवल, और इसकी फ्रीक्वेंसी मान लीजिए ये आ गई 8, 10, 12 एंड 6। अब हमें पता चल रहा है कि हाईएस्ट रिपीटेड वैल्यू कौन सी है, ये वाली, क्योंकि फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा जिसकी है वही हाईएस्ट रिपीटेड वैल्यू होगी। तो हमारी हाईएस्ट रिपीटेड वैल्यू आ गई ये वाली, राइट। अब इसका Mode कैसे निकालेंगे, तो Mode का फॉर्मूला होता है लोअर लिमिट एल, मतलब इसकी lower limit plus H, H means common difference, इन दोनों के बीच का common difference into frequency F minus F zero upon twice of F minus F zero minus F one. देखिए यहाँ पे मैंने एफ ज़ीरो एफ वन क्यों लिया है, जिसका हाईएस्ट रिपीटेड वैल्यू आई उसको तो हम मान लेते हैं एफ, उससे पहले वाली एफ ज़ीरो और उसके बाद वाली एफ वन।
तो अब आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा होगा कि ये तो एफ आएगी, ये एफ ज़ीरो और उससे बाद वाली एफ वन। ईजी, एफ में से मैंने पहले वाली फ्रीक्वेंसी लेस करी और ट्वाइस ऑफ एफ में से दोनों फ्रीक्वेंसी लेस कर दी। एच मैंने आपको बताया इन दोनों के बीच का कॉमन डिफरेंस और एल मैंने आपको बताया लोएस्ट लोअर लिमिट, राइट। अब जो भी वैल्यू पुट करके वैल्यू आएगी that will be our mode. तो ये था हमारा Mode निकालने का फॉर्मूला। एक लास्ट चीज़ आती है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको क्वेश्चंस उससे रिलेटेड बहुत सारे आएंगे। Empirical relationship between three measures of central tendency. Central tendency है हमारी Mean, Median एंड Mode. इन तीनों के बीच में क्या रिलेशनशिप है, अगर कोई भी इनमें से दो चीज़ निकाल लो तो तीसरी चीज़ कैसे निकालो और कौन से फॉर्मूले से निकालो वो चीज़ बताना है। इसका फॉर्मूला होता है हमारा thrice of median equals to mode plus twice of mean. अब इसी से देखिए एक और फॉर्मूला बन जाएगा, Mode निकालना हो तो ये इधर आ जाएगा ट्वाइस ऑफ Mean. इसी तरीके से अगर Mean निकालना हो तो thrice of median minus mode upon two. तो अगर आप इसमें से कोई भी दो चीज़ें Median या Mode निकाल लेते हो तो Mean निकाल सकते हैं, Mean या Mode निकाल लिया तो Median निकाल सकते हैं। तो ये हमारा था एम्पेरिकल फॉर्मूला जिसको आप यूज़ करके, वो क्वेश्चंस बहुत आते हैं कि आप एम्पेरिकल फॉर्मूला यूज़ करके हमें बताएं कि Mean, Median एंड Mode क्या है इस क्वेश्चन का। तो आपको ये फॉर्मूला यूज़ करना होगा और Mean, Mode एंड Median बताने होंगे। तो चलिए करते हैं अपनी एक्सरसाइज। प्लीज़ सारे क्वेश्चंस देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप उसको समझिएगा और प्लीज़ जहां आपको समझ ना आए उसको बार बार देखिएगा, पॉज करके देखिएगा कि आप एक बार में वीडियो देखेंगे तो आपको समझ ना आए, लेकिन आप सेकंड टाइम जब देखेंगे तो आपको बहुत सी चीज़ें क्लियर होती चली जाएंगी। तो चलिए अब करते हैं अपने क्वेश्चंस।